दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि अगर आप स्ट्रक्चर के इंटर्वी में जा रहे हो तो आप कितना प्रिपेर हो आप इस वीडियो के थ्रोज चेक कर सकते हो आप स्टीम में जा रहे हो दोनों को आप चेक कर सकते हो कि आपको कितना कॉंसेट क्लियर है औ इसलिए बीटो को स्टार्ट करते हो और बीटो को लास्त तक देखिएगा अगर अच्छा लगेगा तो फिर से वहीं ओलूंगा शेर कर देजिएगा जाब जाब जाद लोगों के साथ हेलो प्रेंट्स वंस अगेंड वेलकूम बैकिन माई टूचर दोस्तों मैं हूँ आकास पांड़ और आप देख रहे हैं यूनिक स्ट्रक्चर इंजिनर बनना चाहते हैं काई लोग बहुत साला जुमूर्ण होता है कि स्ट्रक्चर इंजिनर बनना है बहुत अच्छी बात है लेकिन जब उसके लिए जा रहे तो हमने त्यारी कितनी की है आज के टायम में अब कॉलन का टाइप पूछना भूल गए हैं लोग अब इस्ट्रक्चर की बात होती है तो क्या आपको डायमिक एंजिस के बारे में पता है और कई लोग बोलते कि सब मैंने इटैम में या सब्सक्राइब करते हैं आपको इनके बारे में पता है अगर पता है तो बहुत अच्छी बार नहीं पता है इनका मैंनुवल प्लस सॉफ्ट ऐर जरूर सीख लिजा एकर डायमिक मिन को पूछरे है क्यों क्यों कि हर किसी को अब गुष्छन का मैंनुवल डिसेशंइन करवाना होता है जी ब्लस 10 के लिए हायर करते हैं लोग बच् पूछेगी आपसे पूछेगी static analysis क्या आपको design based layer के बारे में पता है ठीक है यह से byg यानी soil condition के बारे में पता है आपको seismic zone के बारे में पता है आपको wind का pressure basic wind इसमें पूरे का किना है 39 meter per second क्या आपको पता है प्लस अब इसके उपर की height कैसे check करोगे bb k1 k2 k3 मैंने पूरा इसके बारे में वीडियो बताया था इसका पूरा उसमें डिसक्स किया हुआ है जाके देख लिजेगा आप proper उसको आपको clear हो जाएगा बस यहाँ आप चेक करी कि आपको यह आ रहा है कि नहीं आ रहा है आ रहा अगर आपको support के बारे में अच्छे तरीके से पता है तो आप perfect है इस job के लिए अगर आपको पता है कि IS 800, IS 456, IS 875 यह तीनों आपने अच्छे से पढ़ा है प्लस रिक और हाँ ductile detailing IS 13920 क्या उसको आपने पढ़ा है क्या आपने IS 1893 को पढ़ा है अगर आपने इतना कुछ पढ़ा है तो आप यह समझे कि आपका RCC का जो इंटर्व्यू है 80% क्राइक कर चुके है अब मैं बात करता हूँ steel की, steel में connection आपने पढ़ा है, board के sizes की design करना आपने पढ़ा है, board का size का से region करेंगे, plate की thinness की नहीं रखेंगे क्या आपने पढ़ा है आपने पढ़ा है कि bending के कितने symbols होते हैं, Kcell grow को सक्राइब पढ़ा है repeated joint क्या होता है, parline में कितने mm का और कौन सा section डालेंगे, क्या पता है आपको आपको पता है कि base plate के कितने types होते है, rectangular होता है, circular होता है विल्ट पुटिंग के साथ है के इसके बादे स्टेडी किया है। आपको कोंशे डफेड सेक्शन कहां भी यूज करें। होट रोल क्या होती है, क्या इसके बारे इसके बादे स्टेंग से बता है। अगर इतनी चीज़े पता है तो आप समझे कि आपको बहुत कुछ string structure में आ रहा है थोड़ा बहुत portal frame के बारे मिपढ़ लिजे का portal frame कैसे कैसे बनते हैं थोड़ा बहुत आप tower structure के बारे मिपुछे का tower में इंगा सेक्षान लगाते हैं को इसली रिलीज कर पाता है degree of freedom के वारे में क्या आपने study किया है अगर किया है rocker support के वारे में study किया है अगर इतना कुछ किया है तो आप समझो कि काफी हद तक आपने बहुत अच्छा steel को भी प्रिपेर कर रखा है मैं software के वारे में next video में discuss करूंगा यह था manual concept अगर आपने इतने के बारे में study किया है मैंस आप काफी हद तक deep knowledge ले चुके हो आप का इंटर्व्य जरूर क्रेक होगा अगर इतना पढ़ते हो जल्दी मैंने सुचा है HR के भी questions आप से discuss करूंगा क्या आप चाहते हो मैं HR के भी questions करूंगा जो जो पूसते हैं क्या आप से इतने के बाल सभम पूस्टार इतना को आप चाहते हैं